एक तरफ आ रही है एश्वर्य और अभिशेक के अलगाव की शौकिंग खबरे तो दूसरी तरफ बच्चन परिवार में तूट गया है एक और सदस्य का दिल शादी की खबरों के बीच ब्रेक अप न्यूज ने उड़ाया फैंस का फ्यूज जी हाँ अभिशेक बच्चन और एश्वर्य राय के अलगाव की खबरे थमने का नाम नहीं ले रही है सोशल मीडिया पर जोरो शोरो से ये चर्चा हो रही है कि एश्वर्य अभिशेक का रिष्टा तूटने की कगार पर है और अब इन ही खबरों के बीच आ रही है बच्चन परिवार में एक और सदस्य का दिल तूटने की शौकिंग खबर उस सदस्य कोई और नहीं बलकि बिगबी की नातिन नवया नवेली नंदा है खबरों के मुताबिक बिगबी की नाति नव्या नवेली नंदा का दिल तूट कया है बॉइफरिंड सिधान चत्रुवेदी के साथ नव्या का प्रेक अब हो गया है डेटिंग के दो साल बाद नव्या और सिधान ने अपने रास्ते अलग कर लिये हैं जैसा कि सब जानते हैं कि बीटे दो साल से बिगबी की नाति नव्या का नाम गली बॉय आक्टर सिधान चत्रुवेदी के साथ जोड़ा जा रहा है दोनोंने कभी भी अपने रिष्टे पर ओफिशल मुहर नहीं लगाई थी लेकिन इनके दिल का हाल जमाने से छिपा भी नहीं रहा था दोनों को कई बार एक साथ कैमरों की निगाहों से छुपकर आउटिंग पर जाते हुए स्पॉट किया गया है सिर्फ सिधान्त ही नहीं बलकि नव्या की बॉंडिंग उनकी मम्मी के साथ भी छिपी नहीं रही है तो वहीं बीते साल अक्टूबर महीने में सिधान चत्रुवेदी नव्या और उनकी माई शुएता के साथ दिनर पर स्पॉट हुए थे सिधांत और श्वेता की मुलाकात ने उनके और नव्या के रिष्टे पर मुहर लगाने का काम किया था इसके बाद माना जा रहा था कि नव्या और सिधांत का रिष्टा दोनों परिवारों को मन्जूर है तो वहीं फैंस तो ये कयास भी लगाने लगे थे कि जल्दी बिगबी की नातिम की शादी की शहनाईयां बज सकती है लेकिन अब नव्या और सिधान्त के ब्रेकप की खबरों ने उनके सभी चाहने वालों को हैरान कर दिया है रिपोर्ट्स के मताबिक सिधान्त और नव्या ने अपना रिष्टा खत्म कर लिया है हाना कि उनका रिष्टा बुरे नोट पर खत्म नहीं हुआ है ब्रेकप के बावजूद वो दोनों अच्छे दोस्त हैं फिलहाल उनकी देटिंग की खबरों की तरह ही दोनों ने अपने ब्रेकप न्यूस पर भी कोई रियाक्शन नहीं दिया है बतादे की भले ही नव्या बॉलिवूड की सबसे पावरफुल फैमिली यानी बच्चन परिवार का हिस्सा है लेकिन फिल्मी दुनिया से उनका कोई वास्ता नहीं है पापा निखिल नंदा की तरह ही नव्या भी बिस्नेस विमेन है वो आरा हेल्थ के नाम से एक हेल्थ प्लेटफॉर्म चलाती है साथ ही वाट दा हेल नव्या के नाम से उनका एक पॉड़कास्ट शो भी है VeroReport E24 झाल झाल